Hello guys, this is me ziya ul Hasan and you are watching Hasan Art Studio. तो आपका इंतज़ार अब ख़त्म हो गया है। जो 22 एंड 23 में 12 के स्टूडेंट होने वाले हैं painting के, उनके लिए सिलेबस लॉन्च कर दिया गया है cbsE का। तो यहाँ पर सेम पैटर्न आ गया है पुराना वाला वापस। तो यहाँ जो आपका जो टाइम अलाउटेड होगा एग्ज़ाम के टाइम पे वो 2 आवर्स होगा और मैक्सिमम 30 होगा, मैक्सिमम मार्क्स 30। और जो पुराना था सब वही है जो सिलेबस है आपका। जैसे कि आप यूनिट 1 में देखें तो the Rajasthani school and the Pahari school आएगा, यूनिट 2 में आएगा आपका the Mughal and the Deccan school of miniature painting, and unit 3 में the Bengal school of painting and modern trends in Indian art. So ये सब वही होने वाला है आपका जो पुराना था। और अगर हम इसे डीपली देखें कि क्या-क्या उसमें आने वाला है, और ये मैक्सिमम मार्क्स जो है आपका 30 ही होने वाला है। और तो इसमें जैसे नीचे आप देखें कि राजस्थानी स्कूल में आपको क्या-क्या पढ़ने की ज़रूरत है, क्या-क्या आप पढ़ेंगे, तो इसमें फ़र्स्ट आपको पढ़ना होगा ओरिजिन एंड डेवलपमेंट। और सब स्कूल की बात करें तो इसमें आपको मेवाड़, बूंदी, जोधपुर, बीकानेर, किशनगढ़ एंड जयपुर आपको पढ़ने की ज़रूरत है। एंड मेन फीचर की बात करें तो उसमें राजस्थानी स्कूल के जो भी स्टाइल उसमें यूज़ हुए हैं, राजस्थानी स्टाइल painting में यूज़ हुआ है, वो आप यहाँ पर पढ़ेंगे। और painting कौन-कौन सी आपको देखनी है जो कि आपके सिलेबस में दी गई है, जो आपके चैप्टर में होंगी, जो आपको पढ़नी है, तो उसमें आता है मारू रागनी, कृष्णा ऑन स्विंग, राधा बनी ठनी, भारत मीट रामा एट चित्रकूट और चौगन प्लेयर। तो ये आपकी 5 पेंटिंग्स हैं इसमें, और इनके जितने भी ये पेंटर्स हैं इनके बारे में आ, हम देखेंगे और इनके सब स्कूल्स के बारे में देखेंगे, ठीक है, ये कि कौन-कौन से सब स्कूल्स में बनी हुई है। ये लिस्ट तो आपको याद करनी ही पड़ेगी, ठीक है। उसके बाद हम पहाड़ी स्कूल की बात करें तो उसमें भी आपको सेम ओरिजिन एंड डेवलपमेंट पढ़ने की ज़रूरत है। और सब स्कूल में आए तो बसोली, गुलेर, कांगड़ा, चंबा एंड गढ़वाल, ये सारे सब स्कूल आपके सिलेबस में दिए गए हैं, तो ये आप पढ़ेंगे। Okay, main features of the Pahari school. तो मेन फीचर में हम वही पढ़ेंगे कि स्टाइल कौन सा यूज़ हुआ है और क्या थीम्स वगैरह यूज़ हुए हैं यहाँ पर, वही हमें पढ़ना है। और इसकी painting देखें तो यहाँ पर सिर्फ 2 पेंटिंग्स, और 2 पेंटिंग्स में कौन-कौन सी painting आती है हमारी, वही Krishna with gopis and second one Nand Yashoda and Krishna with kinsman going to Vrindavana. तो ये दोनों अलग हैं, कृष्णा विद गोपीज़ अलग painting है और Nand Yashoda and Krishna kinsman going to Vrindavana ये दूसरी painting है। और यहाँ पर इनके आर्टिस्ट की बात करें तो मनाकू और नैनसुख आएगा और इसका सब स्कूल बसोली एंड कांगड़ा। अब हम यूनिट 2 की बात करें तो इसमें मुग़ल और डेक्कन स्कूल ये दोनों चैप्टर आने वाले हैं आपके। तो मुग़ल स्कूल में भी वही है, आपको ओरिजिनल डेवलपमेंट तो हर सब हर स्कूल का पढ़ना है और उसके मेन फीचर्स that की उसमें स्टाइल कैसे कैसे यूज़ हुए हैं और क्या थीम्स थे वहाँ, वहाँ पर पे, और क्या वो कॉस्ट्यूम वगैरह थी, तो वो चीज़ें आपको पढ़नी होंगी इसमें फीचर्स में। और फिर पेंटिंग्स की बात करें तो यहाँ पर भी आपको चार पेंटिंग देखने को मिलती हैं, जिसमें कृष्णा लिफ्टिंग माउंट गोवर्धन आपकी पेंटिंग हो गई, falcon on bird Kabir and Raidas, marriage procession of Dara Shikoh, तो ये पेंटिंग होंगी और इनके जो आपको याद रखना है कि किस आर्टिस्ट ने इस पेंटिंग को बनाया। फिर आता है डेक्कन स्कूल, तो इसमें भी सेम है, ओरिजिनल डेवलपमेंट आपको पढ़ना है, लेकिन यहाँ पर सब स्कूल नहीं दिए गए हैं डेक्कन स्कूल और आपके मुगल स्कूल में, लेकिन फिर भी जो आपकी पेंटिंग के सब स्कूल्स हैं उनके बारे में थोड़ा बहुत हम जान लेंगे। जैसे यहाँ पर हैदराबाद और गोलकोंडा है, तो यहाँ पेंटिंग का नाम Hazrat Nizamuddin Auliya and Amir Khusro and Chand Bibi playing polo. तो ये सारा सिलेबस आपके जो 2022 एंड 23 में जो एग्ज़ाम होने वाला है आपका 23 में, तो उसमें आएगा, ठीक है। ये सारा सिलेबस आने वाला है। और अब टर्म वाइज आपके एग्ज़ाम नहीं होने वाले हैं, ये एक ही टर्म में एग्ज़ाम होगा पूरा फाइनल में। और अब यहाँ पर यूनिट थ्री की बात करें तो the Bengal school of painting and the modern trends in Indian art. तो बंगाल स्कूल में आपको the national flag of Indian art, Indian India and the symbolic significance of its forms and its colours, तो इसके क्या सिग्निफिकेंस हैं इसके कलर्स के और फॉर्म क्या है और नेशनल फ्लैग कैसे इमर्ज हुआ, तो उसके बारे में यहाँ पर पढ़ेंगे। ये थोड़ा सा एक छोटा सा चैप्टर है, आप वैसे हमारी प्लेलिस्ट में जाकर के चेक कर सकते हैं, सारा सिलेबस आपको कवर किया हुआ है। आप ये सारा सिलेबस पुराना वाला ही है तो आप वहाँ से पढ़ सकते हैं, या फिर हम कुछ दिन बाद जब ट्वेल्थ का एग्ज़ाम हो जाएगा उसके बाद हम शुरू करेंगे नए बैच का जो जो प्रिपरेशन है उसके बाद हम शुरू करेंगे। तो अगर introduction of the Bengal school की बात करें तो यहाँ पर भी ओरिजिन एंड डेवलपमेंट आपको पढ़ने की ज़रूरत है एंड मेन फीचर्स की कैसी कैसी पेंटिंग वहाँ पर यूज़ हुई हैं। फिर यहाँ पर पेंटिंग की अगर आप बात करें तो चार पेंटिंग यहाँ पर दी गई हैं, journeys and Shiv and Sati, Radhika and Meghdoot. यहाँ पर थोड़ा नंबरिंग मिस्टेक है, यहाँ पर one two and four and five आ गया, थ्री नहीं है यहाँ पर, तो इसके बारे में यहाँ पर भी फोर ही पेंटिंग्स आपको मिलेंगी देखने को और उनके आर्टिस्ट के बारे में यहाँ पर हम जान लेंगे थोड़ा बहुत। और जो modern trends in Indian art जो है <clears throat> इसमें हमें क्या करना है, modern trends in Indian art में हमें जो मॉडर्न टाइम में पेंटर्स थे हमारे, उन्होंने जैसे पेंटिंग्स बनाई हैं या ग्राफिक प्रिंट्स बनाए हैं या स्कल्पचर बनाए हैं, तो उनके बारे में यहाँ पर पढ़ना है। तो four four paintings, four graphic and four sculpture यहाँ पर दिए गए हैं, तो उनके बारे में हम पढ़ेंगे। जैसे कि अगर यहाँ बात करें पेंटिंग्स की तो Ram Ram vanquishing pride of the ocean, mother and child, Haldi grinder, mother and Teresa. और ग्राफिक प्रिंट्स की बात करें तो children, Devi of walls, man women and tree, तो ये सारे आपके इसमें दे रखे हैं। बट यहाँ पर आपको ये ज़रूर ध्यान रखना पड़ेगा कि अगर आप पेंटिंग के स्टूडेंट हैं तो आप सोचते हैं कि ग्राफिक प्रिंट नहीं पढ़ेंगे, स्कल्पचर नहीं पढ़ेंगे, बट आपको सारा पढ़ना है क्योंकि ये Fine Art का सिलेबस है। ये आप चाहे पेंटिंग के स्टूडेंट हैं, चाहे ग्राफिक प्रिंट के स्टूडेंट हैं, चाहे आप स्कल्पचर के स्टूडेंट हैं, चाहे आप हैं कमर्शियल आर्ट के, तो ये सभी आपको पढ़ना है। अब स्कल्पचर में बात करें तो triumph of the labour, Santhal family, Christ and heart and Ganesha, ये सारे आपके सिलेबस में हैं, ये चीज़ें आपको पढ़ना है। आप सी बी जो एन सी आर टी का जो बुक्स हैं या फिर एन सी आर टी के वेबसाइट पे जो नोट्स दिए गए हैं एन सी आर टी के वेबसाइट पे जो ई बुक है वहाँ से वो डाउनलोड कर सकते हैं आप, और ये सारा मटेरियल आपको वहाँ पर देखने को मिल जाएगा, आप वहाँ से पढ़ सकते हैं। या फिर आप हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जा कर के चेक कर सकते हैं। प्लेलिस्ट में पूरा पूरा हमने सिलेबस कंप्लीट करवाया हुआ है, तो आप वहाँ से भी पढ़ सकते हैं। और वैसे जो नया बैच हम स्टार्ट करेंगे वो हम जून के बाद स्टार्ट करने वाले हैं, क्योंकि जो हमारे अभी 22 में जो एग्ज़ाम होने वाला है ट्वेल्थ क्लास का, तो वो होगा जून में। तो पहले हम उनकी तैयारी पूरी करवा देंगे एग्ज़ाम की, तो उसके बाद हम आपके लिए शुरू करेंगे जो नया बैच है 22 एंड 23 वाला। तो आप इसे जून के बाद से देख सकते हैं अगर आप नया बैच देखना चाहते हैं, या फिर आप पुरानी वीडियोस भी आप देख सकते हैं। सिलेबस सेम है, सब कुछ सेम है, तो आप वहाँ से देख सकते हैं। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। Thank you for watching.